इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ friends कि आप Samsung के मोबाइल फ़ोन में delete photo और video को वापस आप अपने फ़ोन में कैसे ला सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस video को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर ज़रूर क्लिक करिएगा। तो इसके लिए आपको जाना है अपने Samsung mobile फ़ोन के एक फ़ाइल मैनेजर वाले एप्लीकेशन में, आपको ये फ़ाइल वाला एप्लीकेशन मिल जाएगा, आपको इसमें जाना है। इसमें जाएँगे तो देखिए आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आता होगा। तो देखिए आपने जो भी फोटो और video delete किया हुआ होता है तो वो जो है आपके आपके फ़ोन के ट्रैश बिन में चला जाता है। और ट्रैश बिन आपको कहाँ पर मिलेगा, जब आप फाइल में आएंगे और देखिए जब आपका यहाँ पर ये ब्राउज वाला ऑप्शन सेलेक्ट होगा तो आपको यहाँ एक थ्री लाइन का ऑप्शन दिखेगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ ट्रैश का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में पिछले 30 दिनों के अंदर जितने भी फोटो या video delete हुए होंगे वो यहाँ पर आपके फ़ोन में सेव रहते हैं। तो देखिए अब आपको जिस भी फोटो या video को वापस करना है, रिकवर करना है, तो आप उस पर क्लिक करिए, वो सिलेक्ट हो जाएगा। इसी तरीके से आपको और भी जिस जिसको वापस लाना है तो उस पर आप जो है क्लिक करते जाइए तो वो सिलेक्ट हो जाएगा। और सिलेक्ट हो जाने के बाद आपको यहाँ देखिए रिस्टोर का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ रिस्टोर पर क्लिक कर दीजिएगा। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप सभी फोटो video को वापस करना चाहते हैं तो आपको यहाँ ऑल आइटम का ऑप्शन मिलेगा। तो आप तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ट्रैश बिन में जितना भी आपका फोटो video होगा डिलीट किया हुआ तो वो सारा सेलेक्ट हो जाएगा। तो देखिए फिलहाल मुझे सारा नहीं करना है, सिर्फ चार पाँच करना है, तो हम यहाँ से चार पाँच को सिलेक्ट कर लेते हैं। चलिए यहाँ पर मैं चार पाँच को सिलेक्ट कर लेता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर आप वही वही video रिकवर कर सकते हैं जो कि 30 दिनों के अंदर डिलीट हुआ होगा। अगर दोस्तों 30 दिन से ज़्यादा हो गया है उसे डिलीट डिलीट हुआ हुआ तो फिर वो फोटो या video यहाँ पर भी न, नहीं रहेगा। लेकिन 30 दिनों के अंदर आपने जो भी फोटो video delete किया होगा वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप देखिए रिकवर करने के लिए उसको सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ रिस्टोर पर क्लिक कर देना है। तो और उसके बाद आपको यहाँ रिस्टोर फाइल्स पर क्लिक कर देना है, तो वो सारा फोटो video आपके फ़ोन में वापस आ जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन में delete photo video वापस आ चुका है। इस तरीके से आप जो Samsung के मोबाइल फ़ोन में delete photo और video को वापस ला सकते हैं। video पसंद आया है video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।